हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम GK Gs से रिलेटेड 60 क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जो कि आपके सभी competitive exams के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, तो आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है padap akariki. इस टॉपिक से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। ठीक है, और ये मेरा Part 23 है। इसी तरह कई प्रीवियस पार्ट अपलोड कर चुके हैं जिसमें कि मैंने GK Gs से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं। ठीक है, तो उनका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट के रूप में सभी प्रीवियस पार्ट का वीडियो आपको अवेलेबल मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन हमारा है मूलांकुर। ओके, मूलांकुर मतलब रेडिकल। ओके, मूलांकुर के अतिरिक्त यानी कि मूलांकुर के अलावा पौधे के किस किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है। ओके, तो मूलांकुर के अलावा पौधे के किसी भी भाग में जड़ें विकसित होती है तो उसे हम लोग अपस्थानिक मूल कहते हैं। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, अपस्थानिक मूल। ओके, यानी कि अपस्थानिक जड़ें कहते हैं। ठीक है, ओके, तो ऑप्शन नंबर बी हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टू है मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती है। तो मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें जो है मुसला जड़ें कहलाती है। क्या कहलाती है? मुसला जड़ें कहलाती है। ठीक है, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है जी? तो मुसला जड़ें कहलाती है। ठीक है, ओके, अब देखिए हम क्वेश्चंस को पढ़ेंगे और ऑप्शंस को रीड नहीं करेंगे। अगर आप गैस कर सकते हो आंसर तो वीडियो को पॉज करके आप कर सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है डहेलिया। ओके, डहेलिया आप लोग जानते होंगे एक फ्ले-, एक फ्लावर का नेम है। ठीक है, तो डहेलिया की जड़ें होती है, डहेलिया की जड़ें कैसी होती है? तो ये होती है कंदिल तथा पुलकित। कैसी होती है? डहलिया की जड़ें कंदिल तथा पुलकित होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कंदिल तथा पुलकित। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, ऊपरी रोही मूल मिलती है, कहाँ मिलती है, किसमें मिलती है? ऊपरी रोही मूल जो मिलती है ये मिलती है आर्किड्स में। कहाँ मिलती है जी? आर्किड्स में मिलती है। ठीक है, ऊपरी रोही मूल यानी ऊपरी ऊपरी रोही जड़ें कहाँ मिलती है रूट जी? तो आर्किड्स में मिलती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूमेटाफोर्स। न्यूमेटाफोर्स यानी कि शोषण मूल, ओके, प्रायः मिलती है, किसमें मिलती है जी? तो न्यूमेटाफोर्स यानी कि शोषण मूल जो मिलती है ये मिलती है मैंग्रोव पादप में। ओके, यानी कि मैंग्रोव पेड़ पौधे में मिलता है। ठीक है, तो option number C correct answer हो जाएगा, मैंग्रोव पादपों में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, आर्किडस में बिलो-, बिलामेन जड़ें होती है। ओके, आर्किडस में बिलामेन जड़ें किसके लिए होती है? तो ये नमी को अवशोषित करने के लिए होती है। ये क्या करती है, इसका कार्य क्या होता है जी? तो ये नमी को अवशोषित करने का ये कार्य करता है। ठीक है, तो option number C correct answer, answer हो जाएगा, नमी को अवशोषित करने के लिए आर्किडस में बिलामेन जड़ें होती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब स्तंभ मूल यानी कि स्टील रूट, ओके, पाई जाती है, किसमें पाई जाती है जी? तो ये अब स्तंभ मूल यानी अब स्तंभ जड़ें जो पाई जाती है ये गन्ने में पाई जाती है, ईख में पाई जाती है, ठीक है। किसमें पाई जाती है? गन्ने में यानी कि ईख में पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है, स्तंभ मूल होती है, स्तंभ मूल कैसी होती है जी? तो स्तंभ मूल जो होती है अपस्थानिक मूल होती है यानी कि जड़ें होती है, ठीक है। तो अपस्थानिक जड़ें होती है, रूट होती है, स्तंभ मूल यानी कि स्तंभ जड़ें, ठीक है। मूल मतलब जड़ होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़ें विकसित होती है, जड़ें किससे विकसित होती है जी? तो जड़ें जो है मूलांकुर से विकसित होती है, ठीक है। तो option number B correct answer हो जाएगा, मूलांकुर से, ठीक है। जड़ें किससे विकसित होती है? मूलांकुर से ये प्रोग्रेस करती है, ठीक है। नेक्स्ट है, जड़ के किस भाग में सर्वाधिक वृद्धि होती है, ठीक है। तो जड़ के बहुत सारे पार्ट होते हैं, ठीक है। तो मूल शीर्ष के ठीक पीछे, मूल शीर्ष के ठीक पीछे जड़ में सर्वाधिक जल्दी जल्दी विकास होती है, ठीक है, बहुत ही जल्दी प्रोग्रेस करती है। तो ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, मूल शीर्ष के ठीक पीछे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें कहलाती है। ओके, आपने देखा होगा बरगद की पेड़ के तने से मोटी मोटी जो है जड़ें लटकी हुई होती है, ठीक है। तो ये क्या कहलाती है? तो ये मूल, ये जो है स्तंभ मूल कहलाती है। क्या कहलाती है जी? इसे हम लोग स्तंभ मूल के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, शोषण मूल पाई जाती है। शोषण मूल किसमें पाई जाती है? तो ये पाई जाती है राइजोफोरा में। कहाँ पाई जाती है थी? तो ये राइजोफोरा में शोषण मूल यानी शोषण जड़ें पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पान की लता, पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी होती है? तो पान की लता पर बनने वाली जड़ छायादार जड़ होती है। कैसी जड़ होती है जी? तो ये छायादार जड़ होती है, ठीक है। पान की लता पर बनने वाली जड़ें छायादार जड़ होती है, ठीक है। नेक्स्ट है, आलू का खाने योग्य भाग है। आलू का हम लोग कौन सा भाग खाते हैं? क्या हम जड़ खाते हैं, कलिका खाते हैं, फल खाते हैं या तना खाते हैं? तो आलू हो, प्याज हो, इन सभी का जो है हम लोग तना भाग खाते हैं। कौन सा भाग खाते हैं जी? तना भाग खाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा तना, ठीक है। नेक्स्ट है, पर्णकाय स्तंभ एक रूपांतरण है। किसका रूपांतरण है जी? तो ये तना का रूपांतरण है, ठीक है। तना का ये रूपांतरण है, ओके। पर्णकाय स्तंभ तना का रूपांतरण है, ठीक है। नेक्स्ट है, नागफनी के प्रकाश संश्लेषी कार्य होता है किसके द्वारा होता है? तो ये पर्णकाय स्तंभ के द्वारा होता है, ठीक है। नागफनी में प्रकाश संश्लेषी कार्य वर्क किसके द्वारा होता है? पर्णकाय स्तंभ के द्वारा होता है, ठीक है। पत्ता गोभी खाद्य पदार्थ का संचय कहाँ करता है? ओके, पत्ता गोभी जो है खाद्य पदार्थ का संचय, संचय मतलब इकट्ठा करना, ओके। ये खाद्य पदार्थ का संचय इसमें कहाँ इस रहता है जी? तो ये पत्तियों में रहता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा पत्तियों में, ओके। पत्तियों में ही पत्ता गोभी के खाद्य पदार्थ जो है संचित रहते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट है, आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे कहा जाता है, क्या कहा जाता है? हम लोग जानते हैं आलू का हम लोग तना भाग यूज करते हैं, ठीक है। तो ये जो कहलाता है ये कहलाता है कंद का रूपांतरण, ठीक है, ओके। किसका रूपांतरण है जी? तो ये कंद का रूपांतरित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19, प्याज के खाद्य भाग है। तो प्याज का कौन सा भाग हम लोग खाते हैं? तो प्याज का भी हम लोग अभी मैंने आपको बताया है कि आलू, प्याज, इन सभी का जो है हम लोग तना भाग यूज करते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तना भाग खाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, कैक्टस में शूल यानी कि स्पाइंस किसका रूपांतरण है? तो कैक्टस में जो शूल रूपांतरण है ये पत्ते का यानी कि लीव्स का रूपांतरण है। किसका रूपांतरण है जी? पत्ते का यानी पत्तियों का रूपांतरण है, ठीक है। पुष्पों का अध्ययन यानी फ्लावर्स के बारे में स्टडी क्या कहलाती है? तो एंथोलॉजी कहलाती है। क्या कहलाती है? एंथोलॉजी, ठीक है। फलों के बारे में उसे हम लोग पोमोलॉजी कहते थे और, और पुष्पों के बारे में यानी कि फूलों के बारे में अध्ययन को एंथोलॉजी कहेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं क्या कहलाते हैं? वे पौधे जिनमें कभी भी पुष्प नहीं बनते हैं क्रिप्टोगैम्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं जी? क्रिप्टोगैम्स कहलाते हैं, ठीक है। वे पौधे जिनमें कभी भी पुष्प नहीं बनते क्रिप्टोगैम्स कहलाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, पूर्ण पुष्प में पाया जाता है, यानी कि वो पुष्प जो है पूरी तरह अगर जो खिल जाता है तो उसमें क्या पाया जाता है जी? तो ये सभी चारों चक्र इसमें मौजूद होता है, ठीक है। तो सभी चारों चक्र जो है इसमें पाया जाता है, यानी सभी चारों चक्र इसमें मौजूद हो जाता है, प्रेजेंट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, पुष्प के जनन चक्र हैं। पुष्प के जनन चक्र क्या है? तो इसके जनन चक्र पुमंग एवं जायांग है। क्या है जी? पुष्प यानी कि फ्लावर के जनन चक्र जो है पुमंग एवं जायांग होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, कुरिंजी पुष्प के 12 वर्ष में एक बार खिलने का कारण क्या है जी? तो इसका कारण है फ्लोरिजन स्राव, यानी कि इसमें जो है फ्लोरिजन का स्राव होता है, निकलता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, फ्लोरिजन स्राव होना, ठीक है। नेक्स्ट है, संसार का सबसे छोटा पुष्प क्या है? देखिए संसार का सबसे बड़ा पुष्प का नाम है रेफ्लेसिया, ठीक है, लेकिन सबसे छोटा जो पुष्प है वो है बुल्फिया, ठीक है। संसार का सबसे छोटा पुष्प का क्या नाम है जी? बुल्फिया नाम है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल गोभी में पौधा पौधा का उपयोगी भाग कौन सा है? फूल गोभी में पौधे का कौन सा भाग हम लोग उपयोग करते हैं? तो इसमें हम लोग ताज़ा पुष्प समूह जो है हम लोग उपयोग करते हैं, ठीक है।
फूल गोभी में हम लोग ताज़ा पुष्प समूह हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है? तो मैंने आपको बताया रेफ्लेसिया जो है विश्व का सबसे बड़ा पुष्प है यानी फूल है, और सबसे छोटा जो है बुल्फिया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन चक्र की दृष्टि से पौधा पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो जीवन चक्र की दृष्टि से पौधे का सबसे महत्वपूर्ण अंग जो है वो उसका पुष्प होता है। क्या होता है? पुष्प भाग होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, परागकोश से वर्तिकाग्र तक पराग का स्थानांतरण क्या कहलाता है? तो ये पराग परागन कहलाता है। क्या कहलाता है जी? परागन कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, परागन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, एनीमोफिली परागन है। एनीमोफिली परागन किसके द्वारा होता है जी? तो एनिमोलो एनीमोफिली परागन जो है ये वायु के द्वारा होने वाला परागन है, ठीक है। एनीमोफिली परागन किसके द्वारा होता है? तो ये वायु के द्वारा होने वाला परागन है, ठीक है। नेक्स्ट है, एंटमोफिली एंटमोफिली परागन है, ये किसके द्वारा होने वाला परागन है? तो ये जो है कीटों के द्वारा होने वाला परागन है, ठीक है। एंटमोफिली जो है कीटों के द्वारा होने वाला ये परागन है, ठीक है। नेक्स्ट है, चमगादड़ द्वारा परागन कहलाता है। क्या कहलाता है? चमगादड़ के द्वारा परागन जो है चिरेप्रोफिली कहलाता है, चिरेप्रोफिली कहलाता है, ठीक है। तो option number D correct answer हो जाएगा, चिरिप चिरेप्रोफिली कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है जूफिली, जूफिली परागन होता है किसके द्वारा होता है? तो जूफिली परागन जो है ये जंतुओं के द्वारा होने वाला परागन है। किसके द्वारा होने वाला परागन है जी? तो ये जंतुओं के द्वारा होने वाला परागन है, ठीक है। नेक्स्ट है आर्निथोफिली, आर्निथोफिली परागन होता है किसमें होता है? तो ये पक्षियों के द्वारा होने वाला परागन है, ठीक है। किसके द्वारा होने वाला परागन है जी? तो आर्निथोफिली परागन जो है पक्षियों द्वारा होने वाला परागन है, ठीक है। नेक्स्ट है जल द्वारा परागन कहलाता है। तो जल के द्वारा परागन जो है हाइड्रोफिली परागन कहलाता है, ठीक है। जल के द्वारा परागन होने वाला परागन क्या कहलाता है? तो हाइड्रोफिली परागन कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है जो परागन बंद पुष्प में होता है क्या कहलाता है? तो जो परागन बंद पुष्प में होता है ये कहलाता है क्लीस्टोगैमी। क्या कहलाता है जी? क्लीस्टोगैमी कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लीस्टोगैमी, ठीक है। नेक्स्ट है वर्तिकाग्र सदैव खुरदरा एवं चिपचिपा होता है, कहाँ होता है जी? तो ये कीट परागित पुष्पों में होता है, कीट परागित पुष्पों में होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, कीट परागित पुष्पों में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है घोंघे द्वारा परागन कहलाता है। तो घोंघे द्वारा परागन क्या कहलाता है? तो घोंघे द्वारा परागन जो कहलाता है ये कहलाता है मेलिकोफिली, मेलेकोफिली कहलाता है, ठीक है। घोंघे द्वारा परागन क्या कहलाता है?
मेलेकोफिली कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, सुगंधित पुष्पों में परागण किसके द्वारा होता है? तो सुगंधित पुष्पों में परागण जो होता है ये कीट के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? कीट के द्वारा होता है सुगंधित पुष्पों में परागण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निषेचन के पश्चात बीजों के बीज वरण विकसित होते हैं, किससे विकसित होते हैं? तो ये अध्यावरणों से विकसित होते हैं, ठीक है। निषेचन के बाद बीजों के बीज वरण जो विकसित होते हैं ये अध्यावरणों से विकसित होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, द्विनिषेचन यानी कि डबल फर्टिलाइजेशन होता है, किसमें होता है? तो ये आवृत बीजियों का ये एक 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 हिस्सा है, ठीक है। आवृत बीजियों का ये हिस्सा है द्विनिषेचन, ठीक है, उसी में होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, बिना निषेचन के एक अंडाशय के फल में विकसित होने को क्या कहते हैं? तो इनको हम लोग कहते हैं पार पार्थिनोकार्पी, पार्थिनोकार्पी कहते हैं, ठीक है। बिना निषेचन के एक अंडाशय के फल में विकसित होने को क्या कहते हैं? पार्थिनोकार्पी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुदेदार थैलेमस, गुदेदार थैलेमस किस किस में खाने योग्य होता है? तो गुदेदार थैलेमस जो है ये सेब में खाने योग्य होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो है डी करेक्ट आंसर हो जाएगा एप्पल, ठीक है। नेक्स्ट है, आभासी फल का उदाहरण है। तो सेब जो है आभासी फल का उदाहरण है, ठीक है। सेब कौन सा फल का उदाहरण है? तो ये आभासी फल का एक एग्जाम्पल है, ठीक है। नेक्स्ट है, नारियल का खाने योग्य भाग है। तो नारियल का हम लोग भ्रूणपोष भाग खाते हैं। कौन सा भाग खाते हैं नारियल का हम लोग? तो भ्रूणपोष भाग जो है हम कोकोनट का खाते हैं, यानी नारियल का खाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, लीची फल का खाने योग्य भाग होता है। तो लीची फल का हम लोग कौन सा भाग खाते हैं? तो जो भाग हम खाते हैं वो एरिल कहलाता है। क्या कहलाता है? लीची भाग का जो भी हम भाग खाते हैं तो वो एरिल कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, सेब एवं नाशपाती में खाने योग्य भाग होता है। तो सेब और नाशपाती यानी एप्पल और पाइनएप्पल में हम कौन सा भाग उसका यूज करते हैं? तो मांसल पुष्पासन, यही भाग हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। मांसल पुष्पासन भाग हम लोग खाने में यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, बीज रहित फल प्राप्त किया जा सकता है, किसके द्वारा प्राप्त किया जा सकता है बीज रहित फल? तो ये हार्मोन्स के व्यवहार, ओके, हार्मोन्स के बिहेवियर बिहेवियर के द्वारा हम लोग जो है प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अनानास यानी कि पाइनएप्पल किस प्रकार का फल है जी? तो ये साइकोनस प्रकार का फल है, ठीक है, साइकोनस टाइप का एक फल है, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा साइकोनस, ठीक है। नेक्स्ट है, किस पौधे का फल भूमि के नीचे पाया जाता है, ठीक है। तो आपको लगता होगा कि आलू भी नीचे नीचे ही उगता है धरती के नीचे, गाजर भी, ओके, प्याज भी, तो यही तीनों में से कुछ होना चाहिए, लेकिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मूंगफली, ठीक है। मूंगफली जो पौधे जो है ये भूमि के नीचे पाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा मूंगफली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाशपाती, नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? तो नाशपाती का हम लोग गुदेदार पुष्पासन खाते हैं। नाशपाती का हम लोग गूदेदार पुष्पासन भाग इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, किस पौधे में बीज तो होता है लेकिन फल नहीं होता, ठीक है। तो साइकस पौधे में बीज तो होता है लेकिन फल नहीं होता है, ठीक है। साइकस पौधे में बीज तो होता है लेकिन फल ही नहीं होता है, ठीक है। बीज विकसित होता है, बीज जो है बीजांडों से विकसित होता है। किससे बीज ये विकसित होता है जी? तो ये बीजांड से विकसित होता है बीज, यानी सीड्स, ठीक है। नेक्स्ट है, भ्रूण किसमें मिलता है? तो भ्रूण जो मिलता है ये बीज में, यानी कि सीड्स में मिलता है, ठीक है। किसमें मिलता है? तो ये बीज में मिलता है भ्रूण, ठीक है। नेक्स्ट है, आर्किड के बीज होते हैं। आर्किड के बीज हल्के एवं शुष्क होते हैं, यानी कि हल्के और सूखे होते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हल्के तथा सूखे, यानी कि शुष्क, ठीक है। नेक्स्ट है, सजीव परजक, सजीव परजक अंकुरन किसमें पाया जाता है? तो ये जो पाया जाता है राइजोफोरा में पाया जाता है, ठीक है। सजीव परजक अंकुरन किसमें पाया जाता है? तो ये राइजोफोरा में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधोभूमिक अंकुरन पाया जाता है। अधोभूमिक अंकुरन किसमें पाया जाता है? तो ये मक्का में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है जी? मक्का अनाज में ये पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा क्या कहलाता है, उसका नाम क्या है? तो वो है बांस। संसार में सबसे तेज बढ़ने वाला पौधा का नाम है बांस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे लंबा पौधा कौन सा है? तो वो है यूकेलिप्टस। ओके, यूकेलिप्टस पौधा जो है विश्व में सबसे लंबा पौधा है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हमने padap akariki इस टॉपिक से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस कवर किए हैं, जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, so thank you.